भाई यहाँ पर अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर एक बेस्ट सबसे अच्छा 5G smartphone purchase करना चाहते हो तो भाई आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे top five best 5G smartphone under 15000 budget. जी हाँ, जो पांचों स्मार्टफोन का नाम बताऊंगा वो एक से बढ़कर एक सबसे ज़्यादा बेस्ट यहाँ पर फ़ोन हो जाता है पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर। और यहाँ पर जो नंबर वन पे आपको फ़ोन में बताऊंगा वो भाई सबसे टॉप नॉच लेवल का सबसे बेस्ट यहाँ पर फ़ोन हो जाता है 5G smartphone पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर। तो आज की इस वीडियो को दोस्तों लास्ट तक देखना। उससे पहले भाई चैनल पे नहीं आ रहे हो और ऐसी स्मार्टफोन रिलेटेड वीडियो आप फ्यूचर पे हमारे यूट्यूब चैनल पे देखना चाहते हो तो यहाँ पर फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन आपको दिख रहा है उसको भाई ऑल पर आप सिलेक्ट कर लेना। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो भाई यहाँ पर नंबर फाइव पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है बेस्ट 5G smartphone पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर, ये दोस्तों वीवो की तरफ से। जी हाँ, इसका नाम है भाई Vivo T one five G. जी हाँ, Vivo T one five G one of the best यहाँ पर 5G smartphone हो जाता है पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर। इसके डिस्प्ले की बात करें तो 6.58 इंच का full H D plus I P S L C D display आपको देखने को मिल जाता है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ, 120 हर्ट्ज के फास्ट रिफ्रेश रेट के साथ, जो एक बहुत ही बढ़िया बात भाई हो जाता है। डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको 3.5 पॉइंट mm का audio jack, side mounted fingerprint sensor and यहाँ पर आपको 8.2 mm थिकनेस का आपको थिक देखने को मिलता है ये जो Vivo T one five G device है। एंड यहाँ पर आपको 187 ग्राम का वेट देखने को मिलता है इस डिवाइस का। इस डिवाइस की प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695G एक 5G अच्छा चिपसेट आपको देखने को मिल जाता है। इसकी बैटरी की बात करें तो पाँच हज़ार एम एच का आपको बैटरी अठारह वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ, जो एक बहुत ही बढ़िया बात भाई हो जाता है। इसकी कैमरा की बात करें तो 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का नॉर्मल कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड भाई फालतू कैमरा मिलता है। एंड यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है Vivo T one five G device के अंदर। इसकी प्राइस की बात करें तो Vivo T one five G device का जो रेगुलर प्राइस है पंद्रह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया है। तो इसको अगर आप सेल के अंदर परचेस करोगे तो आराम से यहाँ पर आपको पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर ये जो Vivo T one five G device आपको देखने को मिल जाएगा, जो आई थिंक भाई one of the best five G device हो जाता है। देखो भाई अगर आपका बजट एकदम पंद्रह हज़ार रुपया है तो Vivo T one five G device को आप परचेस कर सकते हो। इसका बेस्ट बाइंग लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो आपको नंबर फोर पे स्मार्टफोन देखने को मिलता है बेस्ट 5G smartphone, वो है दोस्तों मोटो की तरफ से। जी हाँ, अगर आप पंद्रह हज़ार रुपए के अंदर मोटो का एक बहुत ही बढ़िया अच्छा ऑलराउंडर 5G smartphone purchase करना चाहते हो तो ये वाला जो स्मार्टफोन है आपके लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये दोस्तों मोटो की तरफ से Moto G seventy one five G one of the best device हो जाता है, क्योंकि इसके डिस्प्ले की बात करें तो 6.4 इंच का फुल एच डी प्लस आपको भाई यहाँ पर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है 60 हर्ट्ज के नॉर्मल सा रिफ्रेश रेट के साथ, पर यहाँ पर आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है Moto G seventy one five G device के अंदर। डिजाइन की बात करें तो 3.5 पॉइंट mm का ऑडियो जैक, बैक पे आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है, उसके साथ साथ 8.4 mm थिकनेस आपको देखने को मिलता है एंड 179 ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है Moto G seventy one five G device के अंदर। इस डिवाइस की प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर भी आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695G एक बहुत ही अच्छा 5G चिपसेट देखने को मिलता है। बैटरी की बात करें तो 5000 थाउज़ेंड का बैटरी, उसके साथ साथ आपको 33 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। इस मोटो G71 डिवाइस की कैमरा की बात करें तो यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का आपको नॉर्मल कैमरा देखने को मिलता है। एंड सामने यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है Moto G71 5G device के अंदर, जो I think one of the best device हो जाता है। देखो भाई इसका जो प्राइस है सत्रह हज़ार रुपया है। जी हाँ, मोटो G71 5 जो डिवाइस है यहाँ पर सत्रह हज़ार रुपया है। तो यहाँ पर अगर आप फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन के सेल के अंदर इसको परचेस करोगे तो आराम से यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर ये जो Moto G71 5G device आपको देखने को मिल जाएगा। देखो भाई यहाँ पर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, उसके साथ साथ प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा खासा एक बढ़िया 5G आपको प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो इसको अगर आप परचेस करना चाहते हो भाई तो बेस्ट बाइंग लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो इसको भी आप कंसिडर कर सकते हो। तो भाई यहाँ पर नंबर थ्री पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है वो है दोस्तों सैमसंग की तरफ से। जी हाँ, अगर आप एक सैमसंग का बढ़िया 5G smartphone purchase करना चाहते हो पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर, तो यहाँ पर जो ये Samsung Galaxy M thirty three five G device है आपके लिए one of the best choice होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको 6.6 इंच का full H D plus T F T infinity V display देखने को मिल जाता है 120 ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। तो भाई सैमसंग का डिस्प्ले आपको काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलने वाला है। इसके डिज़ाइन की बात करें तो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, 3.5 पॉइंट mm का ऑडियो जैक और यहाँ पर आपको 9.4 mm का थिकनेस एंड यहाँ पर आपको 215 ग्राम का वेट देखने को मिलता है सैमसंग गैलेक्सी M33 device के अंदर, जो एक अच्छा बात हो जाता है। इसकी प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर आपको एक सौ नौ ट्वेल्व एट्टी का 1280 का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो एक अच्छा बात हो जाता है। उसके साथ साथ बैटरी की बात करें भाई, जी हाँ, बैटरी यहाँ पर आपको 6000 हज़ार एम एच का एक बड़ा बैटरी देखने को मिलता है, इसलिए डिवाइस थोड़ा सा भारी है एंड 25 वाट का आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। हालांकि आउट ऑफ द बॉक्स आपको कोई भी चार्जर देखने को नहीं मिलेगा Samsung Galaxy M thirty three five G device के अंदर। इसकी कैमरा की बात करें तो 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो एंड 2 मेगापिक्सल का आपको नॉर्मल सा फालतू का सेंसर देखने को मिलता है। सामने यहाँ पर आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है Samsung Galaxy M thirty three five G device के अंदर। तो भाई देखो इसको अगर आप परचेस करना चाहते हो तो आप परचेस कर सकते हो, क्योंकि इसका जो प्राइस है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, पंद्रह हज़ार दो सौ रुपया। जी हाँ, पंद्रह हज़ार दो सौ रुपया के आसपास ये जो स्मार्टफोन है आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर पंद्रह हज़ार दो सौ रुपया के अंदर ये जो Samsung Galaxy M thirty three five G device है आपके लिए काफ़ी बढ़िया चॉइस होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर ये नॉन चाइनीज डिवाइस है, आपको अच्छा खासा डिस्प्ले के साथ एक बड़ा बैटरी परफॉर्मेंस मिलेगा, यानी बड़ा बैटरी देखने को मिलता है एंड कैमरा भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। उसके साथ साथ 5G का सपोर्ट तो आपको मिलता ही है इस डिवाइस के अंदर। तो इसका भी बेस्ट बाइंग लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप चाहो तो Samsung Galaxy M thirty three 5G डिवाइस को आप परचेस कर सकते हो। तो यहाँ पर यह डिवाइस काफी बढ़िया हो जाता है। तो यहाँ पर नंबर दो पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है, बहुत ही बढ़िया एक 5G smartphone, वो है दोस्तों पोको की तरफ से। जी हाँ, अगर आप एक बहुत ही बढ़िया 5G पोको का स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो भाई, तो ये जो पोको X4 Pro है आपके लिए one of the best choice होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको 6.67 इंच का एक फुल एच डी प्लस बड़ा एमोलेड डिस्प्ले मिलता है 120 हर्ट्ज के फास्ट रिफ्रेश रेट के साथ, जो एक बहुत ही बढ़िया बात हो जाता है। यहाँ पर इसके डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का सपोर्ट मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, 8.12 mm का थिकनेस है, 205 ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। इसकी प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर भी आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 एक बढ़िया 5G चिपसेट देखने को मिलता है। एंड पर बैटरी की बात करें तो 5000 mAh का 5000 mAh का बैटरी के साथ 67 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर फास्ट चार्जिंग सपोर्ट बहुत ही अच्छा कर दिया गया है इस पोको X4 Pro smartphone के अंदर। तो इस पोको X4 Pro smartphone की कैमरा की बात करें तो 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का आपको नॉर्मल कैमरा देखने को मिलता है। सामने यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है पोको X4 Pro smartphone के अंदर। तो इसको अगर आप परचेस करना चाहते हो तो ऑनलाइन मार्केट में 15,500, जी हाँ, साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर ये स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाएगा, जो एक बहुत ही बढ़िया बात हो जाता है। अगर आप एक पोको का बहुत ही बढ़िया 5G smartphone purchase करना चाहते हो तो ये जो पोको X4 Pro डिवाइस है आपके लिए काफ़ी बढ़िया चॉइस होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको एमोलेड डिस्प्ले के साथ बड़ा डिस्प्ले देखने को मिलता है एंड प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलता है। तो इसका भी बेस्ट बाइंग लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, तो इसको भी आप परचेस कर सकते हो। तो यहाँ पर भाई नंबर वन पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है वो भाई सबसे बेस्ट 5G स्मार्टफोन हो जाता है, सबसे बढ़िया 5G स्मार्टफोन हो जाता है पंद्रह हजार का बजट के अंदर। जी हाँ, इसका नाम है दोस्तों रियलमी की तरफ से। जी हाँ, तो अगर आप एक रियलमी का बहुत ही बढ़िया 5G स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो तो यहाँ पर ये जो Realme 9 5G SE यानी स्पीड एडिशन डिवाइस है आपके लिए वन ऑफ द बेस्ट होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको 6.6 इंच का full H D plus I P S L C D display देखने को मिलता है 144 हर्ट्ज के बहुत ही फास्ट रिफ्रेश रेट के साथ। एंड डिजाइन की बात करें 3.5 mm का audio jack, side mounted fingerprint sensor और इसके साथ साथ 8.5 mm का थिकनेस आपको देखने को मिलता है एंड वन डबल नाइन एक सौ निन्यानवे ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है। इसकी प्रोसेसर की बात की तो यहाँ पर देखो भाई क्वालकॉम स्नैपड्रैगन एक सेवन सेवेंटी एट जी एक बहुत ही पावरफुल 5G प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है Realme 9 SE 5G device के अंदर। बैटरी की बात करें तो यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी के साथ 30 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, जो एक अच्छा बात हो जाता है। इसकी कैमरा की बात करें तो 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का नॉर्मल कैमरा, अल्ट्रा वाइड यहाँ पर नहीं मिलता है एंड 2 मेगापिक्सल का आपको नॉर्मल सा कैमरा आपको देखने को मिलता है। सामने यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है Realme 9 5G SE device के अंदर। इसकी प्राइस की बात करें तो थोड़ा सा ज़्यादा है, सत्रह हज़ार रुपया है, पर सेल के अंदर फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन के अंदर सेल के अंदर इस Realme 9 5G SE device को परचेस करोगे credit card, debit card, bank offer लगा के, तो आराम से यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर ये जो Realme 9 5G SE device आपको देखने को मिल जाएगा, जो भाई सबसे ज़्यादा बेस्ट एंड सबसे बढ़िया डिवाइस हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको प्रोसेसर बहुत ही अच्छा मिलता है, डिस्प्ले यहाँ पर आपको हायर रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिलता है एंड सारे कुछ आपको बढ़िया देखने को मिलता है Realme 9 5G SE device के अंदर, जो यहाँ पर आप बोल सकते हो एक ऑलराउंडर बहुत ही बढ़िया 5G smartphone ये हो जाता है, ठीक है ना। तो इसको अगर आप परचेस करना चाहते हो तो इसका बेस्ट बाइंग लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो इसको भी आप परचेस कर सकते हो। तो भाई यहाँ पर उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे टॉप फाइव बेस्ट हो सबसे अच्छा 5G smartphone कौन सा है जो आपको अभी पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिलता है। तो जो पांचों स्मार्टफोन का मैंने आपको नाम बताया, इनमें से किसी भी स्मार्टफोन को आप परचेस कर सकते हो। आपका जो बजट है, जी हाँ भाई, आपका जो बजट है, आपके बजट के अनुसार इन पांचों में से कोई भी एक स्मार्टफोन को आप परचेस कर सकते हो। पर Realme 9 5G SE device मुझे लगता है पर्सनली सबसे बढ़िया है। अभी इसको आप परचेस मत करो, सेल के अंदर परचेस करो, credit card, debit card, bank offer, कोई भी कार्ड आप लगा लो, आपको आराम से पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास ये स्मार्टफोन देखने को भाई मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के ये वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। और आपके सारे दोस्तों के पास ये वाला वीडियो शेयर जरूर से कर देना, ताकि आपके दोस्त को भी पता चल जाए पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर सबसे बेस्ट 5G smartphone यहाँ पर कौन सा हो जाता है, ठीक है ना। उसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन आपको दिख रहा है उसको आप ऑल पर सिलेक्ट कर लेना, क्योंकि फ्यूचर पे ऐसे स्मार्टफोन रिलेटेड वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलते रहेंगे, ठीक है ना। तो फिलहाल दोस्तों आज का वीडियो बस यार इतना ही।